नमस्कार, आप देख रहे हैं EXPRESS NEWS में आपके साथ आशुतोष आनंद। इस वक्त हम गोड्डा जिला नगर परिषद क्षेत्र के लिए एक बड़ी खबर लेकर आए हैं और बता दें कि इस बार जो है नगर अध्यक्ष के पद पर एक और महिला जो है भाग्य आजमाने वाली है, जिसके अनीता मंडल। जी हाँ, बिल्कुल हम सही कह रहे हैं। इस बार नगर परिषद के चुनाव में और एक भाई और एक महिला जो प्रत्याशी के रूप में निकलकर सामने आई हैं, जिनका नाम है अनीता मंडल। आज उनके हम के पति से मिलाएंगे, शायद आप इस चेहरे को जानते होंगे। तो हमारे साथ हैं राजेश मंडल जी, जिनकी धर्म पत्नी है अनीता मंडल, और अब वो नगर परिषद अध्यक्ष के चुनाव में अपना भाग्य आजमा रही है। राजेश जी, सबसे पहले धन्यवाद कि आपकी पत्नी जो है वो मैदान में उतरी है, उतर रही हैं, और आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं EXPRESS NEWS की तरफ से। हाँ, अनीता देवी जो है इस बार जो है भाग्य आजमा रही हैं। कैसे अचानक से आपने निर्णय लिया और अनीता जी को आप चुनाव लड़ाने का सोचा आपने?
देखिए आशुतोष जी, हम पिछले दिनों 18 तारीख को झारखंड के माननीय धरतीपुत्र मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी को आभार यात्रा के दरमियान हम लोग गोड्डा से सभी प्रतिनिधियों को लेकर के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी को आभार व्यक्त करने के लिए गए थे। वहां से लौटने के उपरांत जैसे हमने घर पहुंचा 20 तारीख के शाम में, अनायास हमारी पत्नी ने कहा, तो हमारी पत्नी ने हमसे यही सवाल किया कि आए दिन घर के कार्यों के लिए मैं बाजार जाती हूँ, लोग मुझे जानते हैं कि मैं राजेश मंडल की पत्नी हूँ और राजेश मंडल झारखंड मुक्ति मोर्चा का सिपाही है जिसकी प्रदेश में सरकार है, और शहर की जो स्थिति है, चाहे वो सड़क का हो, चाहे वो नाली का हो, या फिर जो वर्तमान समय में नगर परिषद का भ्रष्टाचार जिस तरह से उजागर हुआ है, इनसे लोग हमसे अब सवाल करती हैं कि आपकी सरकार है, आप क्यों नहीं कुछ करते हैं। लेकिन आप कहाँ तक क्या कर पाते हैं मुझे उससे मतलब नहीं। अब मेरे भी मन में एक भावना जगी है कि यदि राज्य की हेमंत सरकार ने गोड्डा नगर परिषद चुनाव में गोड्डा नगर परिषद और महगामा नगर परिषद को महिलाओं के लिए अनारक्षित किया है, तो हम भी अब आपको अप्रत्यक्ष रूप से सहयोग कर राजनीति करवाते थे, अब मैं भी प्रत्यक्ष रूप से राजनीति करूंगी और मैं चुनाव लड़ना चाहती हूं।
देखिए, एक बड़ी बात होती है कि जब कोई महिला प्रमुखता से सामने आती हैं और कहती हैं कि नगर की व्यवस्था को देखकर वो चिंतित हैं और इसी में जो है वो अपना, अपने आप को जो है नगर के लिए निछावर करना चाहती हैं, तो ये बड़ी बात है। लेकिन एक बड़ी बात होती है कि सौंडिक समाज, जो कि एक बहुत बड़ा समाज है गोड्डा में, और इस समाज की एकजुटता जो है वो बहुत कायम रखता है, तो क्या आपने सौंडिक समाज से इजाजत लिया?
उसके बाद हमने अपनी पत्नी से कहा कि हम एक पार्टी के वरिष्ठ नेता होने के साथ-साथ एक सामाजिक संरक्षक के रूप में भी हम गोड्डा जिला सौंडिक समाज के हम संरक्षक मंडली के सदस्य भी हैं। ठीक है, आप अगर चुनाव लड़ना चाहते हैं तो आपकी भावनाओं के साथ हमारी संवेदनाएं भी हैं, लेकिन सामाजिक कुछ तौर तरीके हैं जिससे कि समाज को भी ये गर्व हो कि अगला आदमी ने अगर कोई कदम उठाया तो उसने समाज से उसका अपना ग्रीवांस रखा, आदेश लेने का उसने काम किया, तो ठीक है। सर्वप्रथम हम गोड्डा जिला की बहुसंख्यक आबादी जो हमारे मंडल समाज की शहर के अंतर्गत है और यहाँ हमारा बहुत ही एक मजबूत जिला सौंडिक संगठन संघ का गठन है, जिसके अध्यक्ष माननीय अंगद प्रसाद जी हैं। तो हमने कहा कि ठीक है, तो आप अपना आवेदन हमें दें, मैं आपका आवेदन लेकर के जिला सौंडिक संघ के अध्यक्ष के पास जाऊंगा, उनसे अनुमति की प्रार्थना करूंगा। उनकी अनुमति उपरांत फिर हम एक पार्टी के राज्य स्तरीय सदस्य हैं, फिर हम अपने जिला संगठन के अध्यक्ष से अनुमति लूंगा। उसके बाद सबसे बड़ा जो आज गोड्डा जिले नगर परिषद को जो प्रभावित किया है वो सोशल मीडिया के न्यूज एक्सप्रेस और सारे जो चैनल्स हैं, जिसने जनता के दुख दर्द को और नगर परिषद के अनियमितता और भ्रष्टाचार को उजागर करने में अपनी अहम भूमिका निभाई है। मैं उनसे भी प्रार्थना पूर्वक आवेदन करूंगा कि अगर आप लोगों को लगता है कि पिछले 30 सालों के राजनीतिक और सामाजिक कैरियर में यदि आपको ये विश्वास प्रतीक होता है कि हमारी पत्नी गोड्डा जिला नगर परिषद को साफ सुथरा बनाने में, लोगों की मनोभावनाओं के अनुसार नगर की सेवा करने में यदि हम अपना विश्वास जनता का बना पाएंगे तो उसमें हमारे मीडिया भाइयों की भी महत्वपूर्ण भूमिका होगी। इसलिए सर्वप्रथम समाज के प्रार्थना पत्र के बाद मैं पार्टी में प्रार्थना पत्र सौंपूंगा और पार्टी के प्रार्थना पत्र सौंपने के बाद हम मीडिया बंधुओं से भी प्रार्थना करूंगा कि एक स्वच्छ राजनीतिक परंपरा को लाने की जो शुरुआत आपने की है, आपकी इस मुहिम में मैं भी जुड़ना चाहता हूं और हमारी पत्नी भी इस भूमिका को अदा करने के लिए अगर वो तैयार है तो मुझे गर्व है और हम दिलो जान से उनकी सहायता करते हुए नगरवासियों की सेवा करने में अपनी पत्नी का सहयोग करेंगे।
सौंडिक समाज में मतलब आपने आवेदन दे दिया मतलब तो क्या सौंडिक समाज से क्या आश्वासन मिला?
मैंने स्पष्ट रूप से कहा कि आप समाज का प्रतिनिधित्व करते हैं, आपके समाज के बहुत सारे लोग चुनाव लड़ने के इच्छुक होंगे, सबों का आप आवेदन लीजिए, सबों की इच्छा को जानने के बाद आपसे जब आप ये ये एक राजनीतिक नहीं, एक सामाजिक संगठन है, तो आप उसका अवलोकन करें, उसकी आप समीक्षा करें कि पहले भी आपके समाज के नगर परिषद के अध्यक्ष के पद पर आपके लोग रहे हैं, उन्होंने समाज के प्रति क्या आपके समाज को दिया, क्या उनसे आपकी इच्छा थी, आपकी इच्छा की को पूर्ति उन्होंने किया या बाकी रखा, या सम्मान किस तरह से आपको मिला, हमारे प्रति अब तक का क्या सहयोग समाज को रहा है और हमसे समाज को क्या उम्मीद बनता है। यदि हम आपको लगता है कि आपके समाज के विश्वास पर हम खरा उतरने का थोड़ा भी मेरे ऊपर अगर आपका विश्वास बनता है तो मैं उसके लिए अपनी दावेदारी आपसे प्रस्तुत करता हूं और आपका सहयोग मिलेगा। उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा भी कि आपको कौन नहीं जानता और आपके कर्मों से आपने समाज को बहुत सारे कर्मों से गौरव प्रदान किया है।
ये कह रहे हैं कि जिस तरीके से नगर परिषद की पांच साल में स्थिति रही है, इस स्थिति को सुधार के लिए इनकी पत्नी ने ही स्वयं अब बीड़ा उठा लिया है और उनके कदम से कदम मिलाकर राजेश मंडल जी साथ चलेंगे और नगर परिषद की जो दशा है और दिशा है इसको बदलने का काम करेंगे। अब आने वाले दिनों में ही पता चलेगा कि राजेश मंडल जी की पत्नी जो अनीता मंडल जी हैं, इस इन पर जो है लोग किस तरीके से विश्वास जताते हैं। अब अगला कदम क्या होगा, लोगों के पास आप कैसे पहुंचेंगे?
हम सबसे पहले, चूंकि हम इसी धरती पर पले बढ़े हैं और आप जानते हैं कि यहाँ पर 21 वार्ड है और हम सर्वप्रथम जो यहाँ के समाज के सेवक के रूप में जो चर्चित चेहरा है, जैसे हमने अभी अपने समाज के अध्यक्ष को पूछा, फिर उनके कोषाध्यक्ष मंदारेश्वर मंडल जी से मैंने अनुरोध किया, उसके बाद समाज के हमारे गरीबों के, आपके मजदूरों के आवाज़ के रूप में जाने जाने वाले नीलनीधर कांत सहाय उर्फ अरुण सहाय जी, रात में मैंने उनसे भी मतलब मिलकर अपनी प्रार्थना को रखा। उसके बाद हम अभी फिर लगातार एक एक व्यक्ति को आपके हमारे जो गोड्डा नगर के ही हमारे वरिष्ठ व्यक्ति हैं और सामाजिक कार्यों में बहुत आगे रहते हैं, नील रंजन वर्मा जी, टुनटुन सिंह जी। उसके बाद और हमारे जो हमारा चूँकि गोड्डा शहर में मैं तीन मोहल्ले का वासी हूँ, आपके इस गंगटा मोहल्ले का भी मैं वासी हूँ और हमारे पिताजी वार्ड नंबर आठ जो है, जिसको आप गोढ़ी गांधीनगर रामनगर के नाम से जानते हैं, उस वार्ड में भी मेरा एक मकान है। वहाँ भी रात में मैंने वहाँ के जो सामाजिक कार्यकर्ता अशोक यादव है, प्रकाश जी हैं, प्रमोद जी हैं, उन सारे लोगों से जब हमने वार्ता की तो आपको मैं खुशी का क्या बात बताऊं, महज मैंने रात में बात को छेड़ी है और आज जब हमारे घर की दूध देने वाली आई तो उन, उन्होंने अपनी हमारी पत्नी से कहा कि तो तो हमरा बोललो नहीं छलो, पूरा गोढ़ी में हल्ला छौ राती से कि तो चुनाव लड़ी रहल छौ, अब तो सब लोग ही करल छौ कि तोरा ही वोट देबो। आइ से पहिने तोरा दुल्हा जे छै गोढ़ी में जहाँ आड़ छलौ वहाँ सड़क बनबाइ छलौ, हमरा सनी तऽ सोचै छलै हिनी इएह रंग के सेवा करी रहल छै, आर हुनी बोललो भी छलौं, लेकिन है बात केना खुले। तो हमारी पत्नी ने कहा कि उनसी मनसा तो सब दिन सेवा की रही है। वो एक दिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष, युवा कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष के पद पर रह करके पूरे प्रदेश की सेवा की है, तो सेवा भावना उनके नस नस में है। लेकिन हमने उनसे आग्रह किया है कि जब महिलाओं को आपके पार्टी ने सम्मान दिया है तो अगर आप सही मायने में महिला को सम्मान देना चाहते हैं तो सबसे आपकी पत्नी, मैं पहली महिला बनती हूं, मुझे अधिकार और सम्मान चाहिए।
तो अधिकार और सम्मान के साथ जो है अब राजेश मंडल जी और इनकी पत्नी अनीता मंडल जी जो है अब मैदान में उतरेंगी और जनता के पास जाएंगी और नगर परिषद के हक और लड़ाई की बात करेंगे। तब आने वाले दिनों में पता चलेगा कि आखिर नगर परिषद अध्यक्ष के सीट के दावेदार कौन होते हैं, जनता किन पर विश्वास करती है। फिलहाल अब फिलहाल के लिए दीजिए इजाजत, बने रहिए हमारे साथ, EXPRESS NEWS देखते रहिए। धन्यवाद।